हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आप सभी को कुछ बड़ी भिन्नें दी गई हों, उनको संक्षिप्त रूप में कैसे लिखा जाएगा इसको सिखाएँगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा सवाल है, पहली भिन्न है तीन सौ छियानवे बटे एक हज़ार अस्सी और दूसरी भिन्न है चार सौ तिहत्तर बटे छः सौ पैंतालीस। इन दोनों भिन्नों को हमको संक्षिप्त रूप में लिखना है। तो संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए हमें अभाज्य गुणनखंड करना आना चाहिए और महत्तम समापवर्तक निकालना आना चाहिए। जब हमें किसी संख्या का अभाज्य गुणनखंड निकालना आएगा तब हम उसका संक्षिप्त रूप में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आइए हम सबसे पहले तीन सौ छियानवे का अभाज्य गुणनखंड करते हैं। यहाँ पर तीन सौ छियानवे है। अब अभाज्य गुणनखंड करने से पहले हमें विभाज्यता का नियम ज्ञात होना चाहिए। तो कैसे कोई संख्या दो से कटती है, कैसे तीन से कटती है और कैसे अन्य अभाज्य संख्याओं से कटती है। यहाँ पर देखिए अभाज्य संख्याएँ वे होती हैं जो एक और अपने के अलावा और किसी से नहीं कटती। तो अभाज्य गुणनखंड करने के लिए हम अभाज्य संख्याओं से ही काटते हैं। तो सबसे पहले छोटी से छोटी अभाज्य संख्या से काटते हैं। तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, तो यहाँ हम देखेंगे कि क्या यह दो से कटेगी। अगर संख्या के इकाई के अंक शून्य हो, दो, चार, छह, आठ हो तो वह संख्या दो से कटेगी। तो यहाँ देख रहे हैं इकाई के अंक छह, इसलिए इसको हम दो से काटेंगे, दो। अब यहाँ दो एक कम दो होगा, एक तीन ये उन्नीस हो जाएगा, दो नवा अठारह, दो अठे सोलह हो जाएगा ये। अब यहाँ पर भी देख रहे हैं इकाई का अंक आठ है, अब भी ये दो से कटेगी, ये भी हो जाएगा दो नवा अठारह, एक उन्नीस, फिर दो नवा अठारह। अब ये हमारा निन्यानवे हुआ, अब ये तीन से नहीं कटेगा। अब यहाँ देखेंगे कि आगे हमारी दो से बड़ी अभाज्य संख्या हमारी तीन है, तो यदि अंकों का योग तीन से कटता है तो वो तीन से विभाजित होगी। नौ नौ अठारह, अंकों का योग अठारह है, ये तीन से कटेगा, तो इसलिए हम इसको तीन से काटेंगे। तो विभाज्यता के नियम से हम चेक करके ही काटते हैं तो हमारा गलत नहीं होता है सवाल। तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ। अब फिर तैंतीस आया है, तीन तीन छः होगा, छः तीन से कटेगा तो इसको भी तीन से काटेंगे, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन। अब ये हमारा आ गया ग्यारह, तो ग्यारह हमारी अभाज्य संख्या है, तो अब ये किसी से नहीं कटेगी तो ग्यारह से इसको काट देंगे। अब ग्यारह एक कम ग्यारह हो गया। यहाँ अभाज्य गुणनखंड करते समय ध्यान देने की बात यह है कि इसको तब तक काटते जाते हैं जब तक कि यहाँ पर अंत में एक नहीं आ जाता। अब जब यहाँ एक आ जाए तो वहाँ पर छोड़ देंगे, तो वही हमारे जो अभाज्य गुणनखंड हो जाएँगे। अब एक और संख्या दिया गया है नीचे एक हजार अस्सी, इसका भी आइए अभाज्य गुणनखंड करते हैं।
एक हज़ार अस्सी। यहाँ पर देख रहे हैं इकाई के स्थान पर शून्य है तो ये छोटी छोटी अभाज्य संख्या हमारी दो होती है तो दो से कटेगा यह तो काट देंगे हम। दो पचे दस, अब यहाँ आठ हुआ, दो चौक आठ, यहाँ शून्य हुआ। अब भी यहाँ पर इकाई के स्थान पर शून्य है तो ये दो से कटेगा। दो दूनी चार, दो सते चौदह, दो शून्य शून्य। अब भी शून्य है, फिर दो से काटेंगे। दो एक कम दो दो तिहाई छह, एक साथ हुआ, दो पचे दस। अब यहाँ पर पाँच आया। अब दो के आगे बढ़ेंगे, दो से बड़ी हमारी अभाज्य संख्या तीन होगी तो इसको देखते हैं कि अंकों का योग तीन एक चार पाँच नौ। अब यहाँ नौ अंकों का योग आया तो नौ तीन से कटेगा तो इसलिए इसको हम तीन से काटेंगे। ध्यान देना है क्रम से हम चलते हैं। दो से काटेंगे, फिर तीन से काटेंगे, फिर तीन से बड़ी अभाज्य संख्या हमारी पाँच होगी, पाँच से काटेंगे, फिर सात से चेक करेंगे, फिर इसके बाद ग्यारह से चेक करेंगे। तो ये अभाज्य संख्याएँ हैं, उन्हीं से हम काटते हैं इसको। अब तीन से काटेंगे, तीन चौक बारह हुआ, एक तेरह, तीन पच्चीस पंद्रह। अब ये पैंतालीस हमारा आ गया। अब भी ये तीन से कटेगा क्योंकि पाँच चार नौ अंकों का योग है, तो ये तीन तीन एक कम तीन, तीन पच्चीस पंद्रह। अब ये पंद्रह आ गया। अब फिर ये भी तीन से कटेगा, तीन पचे पंद्रह। अब अंत में यहाँ पाँच आ गया, पाँच हमारी अभाज्य संख्या है, इसलिए यहाँ पर हम पाँच से इसको काट देंगे, पाँच एक कम पाँच। तो इस तरीके से इसका अभाज्य गुणनखंड हो गया। अब हम यहाँ पर लिख लेंगे, तीन सौ छियानवे का अभाज्य गुणनखंड हमारा है दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे ग्यारह। और एक हज़ार अस्सी का हमारा अभाज्य गुणनखंड है, एक हज़ार अस्सी का इसको लिखेंगे दो गुणे दो, दो का गुणा तीन बार, फिर तीन का गुणा तीन बार, दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन और गुणे पाँच, पाँच एक बार है। तो इस तरीके से हम कोई भी संख्या दी गई हो उसका अभाज्य गुणनखंड इस तरीके से करते हैं। क्योंकि यहाँ पर भिन्न को सरल करना है, इसलिए हम इन दोनों का अभाज्य गुणनखंड करके इसके बाद H C F, H C F यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर अर्थात महत्तम समापवर्तक इसका निकालेंगे। तो यहाँ लिख दे रहे हैं हम एच सी एफ इन दोनों का। ध्यान देना है, एच सी एफ निकालने के लिए हम ऐसी संख्याओं का इसमें चुनाव करते हैं जो कि दोनों में कॉमन होती हैं। तो यहाँ देखिए दो गुणे दो, दो बार इसमें भी है और इसमें भी दो बार है, तीन गुणे तीन इसमें भी है और तीन गुणे तीन इसमें भी है। तो जो कॉमन होता है ग्यारह इसमें है, इसमें नहीं है, पाँच इसमें है, उसमें नहीं है, इसलिए उसको छोड़ देंगे। तो एच सी एफ जो कॉमन होता है इनमें, इन अभाज्य गुणनखंडों में दोनों संख्याओं के, उसी को लिख लेके दें। तो ये हमारा हो गया दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन। अब इसका गुणनफल हम निकालेंगे, तो जब गुणनफल इसका निकालेंगे तो ये हमारा दो दूनी चार, तीन बारह, तीन छत्तीस।
अब इस सवाल से हमें अभाज्य गुणनखंड करना भी आ गया और एच सी एफ निकालना भी आ गया और इसका संक्षिप्त रूप भी करना आ जाएगा। अब यहाँ पर छत्तीस आया। अब इसी में जो हमारी भिन्न दी गई है इसी के अंश और हर में छत्तीस से अब हम भाग दे देंगे। छत्तीस, इसमें भी छत्तीस से भाग दे देंगे। अब छत्तीस से जब भाग दे देंगे तो ये हमारा कट जाएगा। छत्तीस से भाग देंगे तो इसमें छत्तीस एक कम छत्तीस आ गया, तीन उनतालीस, फिर छत्तीस एक कम छत्तीस आएगा। इसमें भी भाग देंगे तो छत्तीस तिहैया एक सौ आठ होता है, यहाँ शून्य हो गया। अब ये भिन्न हमारी सरलतम रूप में आ गई ग्यारह बटे तीस, तो इससे संक्षिप्त रूप इसका नहीं होगा, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ कि ये सवाल आपकी समझ में आ गया होगा। तो इस सवाल को हल करने में हमें अभाज्य गुणनखंड करना भी आ गया और एच सी एफ भी निकालना आ गया, इसीलिए हमने ऐसे सवाल को लाया यहाँ पर। अब आइए दूसरा सवाल देखते हैं। ये चार सौ तिहत्तर बटे छः सौ पैंतालीस, इसको हमें संक्षिप्त रूप में लिखना है। तो संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए हमें इन दोनों भिन्न, इन दोनों संख्याओं का एच सी एफ निकालना होगा, अर्थात महत्तम समापवर्तक। महत्तम समापवर्तक वह बड़ी से बड़ी संख्या, वह बड़ी से बड़ी संख्या जिससे ये दोनों कट जाती हैं, वही एच सी एफ कहलाता है। अब यहाँ पर हम इसको सरल करेंगे। चार सौ तिहत्तर है, इसका अभाज्य गुणनखंड सबसे पहले करेंगे। तो आइए करते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं इकाई के स्थान पर तीन है, तो दो से तो कटेगा नहीं। अब देखते हैं तीन से कटता है कि नहीं कटता है। तो सात चार ग्यारह, तीन चौदह, तीन से भी नहीं कटेगा। इसके बाद उससे बड़ी अभाज्य संख्या पाँच से भी नहीं कटेगा, सात से भी यह नहीं कटेगा। तो सीधे सात से के बाद हम ग्यारह पर चलते हैं, ग्यारह से देखते हैं, ग्यारह चौक चौवालीस, तीन सैंतालीस, तैंतीस आएगा, ग्यारह तीन तैंतीस, तो ये ग्यारह से हमारा कट जाएगा। इसी तरीके से क्रम से हम चेक करते हैं। अब ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह चौक चौवालीस हुआ, ग्यारह तीन तैंतीस। अब यहाँ पर तैंतालीस आ गया, तैंतालीस खुद अभाज्य संख्या है इसलिए यह किसी से नहीं कटेगा। अब इसको तैंतालीस से काट देंगे, तैंतालीस एक कम तैंतालीस। अब यहाँ एक आ गया तो इसका अभाज्य गुणनखंड हो गया। अब हम चार छः सौ पैंतालीस का अभाज्य गुणनखंड करेंगे, यहाँ लिखेंगे छः सौ पैंतालीस। अब यहाँ पर इकाई के स्थान पर पाँच है तो दो से कटेगा नहीं, तीन से देखते हैं, पाँच चार नौ छः पंद्रह, अंकों का योग पंद्रह आ रहा है जो तीन से कटेगा, इसलिए यहाँ पर हम तीन से इसको काटेंगे। तो तीन दूनी छः और तीन एक कम तीन, तीन पचे पंद्रह, दो सौ पंद्रह। अब फिर देखते हैं, पाँच एक छः, छः दो आठ, आठ तीन से नहीं कटेगा इसलिए इसको अब तीन से नहीं काटेंगे। इकाई के स्थान पर पाँच है तो ये पाँच से कटेगा। पाँच से विभाज्यता के लिए हम जानते हैं कि इकाई के स्थान पर शून्य हो या पाँच हो तो ये पाँच से कटता है। तो पाँच से काटेंगे, पाँच चौके बीस, पाँच तिहाई पंद्रह। अब फिर तैंतालीस आ गया है जो कि अभाज्य संख्या है, ये तैंतालीस से ही कटेगा, तैंतालीस तैंतालीस से ही कटेगा।
अब तैंतालीस एकम तैंतालीस। अब इस, इन दोनों के अभाज्य गुणनखंड हो गए। अगर कहे अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कीजिए तो हम अभाज्य गुणनखंड ऐसे कर देंगे। चार सौ तिहत्तर बराबर ग्यारह गुणे तैंतालीस। और ये छः सौ पैंतालीस है, इसका अभाज्य गुणनखंड तीन गुणे पाँच गुणे तैंतालीस। तो अगर अभाज्य गुणनखंड कहे तो इस तरीके से हम अभाज्य गुणनखंड कर दें। लेकिन चूंकि भिन्न है, इसको सरल करना है, इसलिए अब हम इसका एच सी एफ निकाल लेंगे। एच सी एफ मीन्स महत्तम समापवर्तक। अब यहाँ पर देखते हैं महत्तम समापवर्तक निकालने के लिए इनके अभाज्य गुणनखंडों में दोनों संख्याओं के कौन उभयनिष्ठ है, कॉमन है। तो यहाँ देख रहे हैं तैंतालीस इसमें भी है, तैंतालीस इसमें भी है। तो जो कॉमन रहता है वही उन दोनों संख्याओं का एच सी एफ हो जाता है। तो यहाँ पर ये तैंतालीस हो गया एच सी एफ। आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपकी समझ में आ गया होगा। अब आगे करते क्या हैं, जो एच सी एफ आ जाए उसी से इसके अंश और हर में भाग दे देते हैं। तो आइए भाग दे देते हैं तैंतालीस से, और इसके हर में भी हम तैंतालीस से भाग दे देंगे। तो जब भाग देंगे हम तो भाग देने पर ये हमारा, आइए देखते हैं कितना आता है। तैंतालीस इक्कम तैंतालीस आ गया, चार सैंतालीस, फिर तैंतालीस इक्कम तैंतालीस आ गया। फिर इसको भी काटेंगे, तैंतालीस इक्कम तैंतालीस और चौंसठ, तैंतालीस दस चौवन, तैंतालीस दस तिरपन, दस तिरसठ, इक्कीस आएगा। अब फिर ये दो सौ पंद्रह है, दो सौ पंद्रह को तैंतालीस से भाग देंगे तो पाँच आएगा। यहाँ पर ये पंद्रह आ गया हमारा। आशा करता हूँ कि ये भी सवाल आपकी समझ में आ गया होगा। तो इस तरीके से हमने आप सभी को संक्षेप में कोई बड़ी भिन्न दी गई है उसको संक्षेप रूप में लिखना समझाने का प्रयास किया। इस सवाल से हमें अभाज्य गुणनखंड भी करना आ जाएगा और एच सी एफ भी निकालना आ जाएगा। तो आशा करता हूं कि आपकी समझ में आया होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।